दोस्तो आज हम बात करने वाले वन प्लस एटी स्मार्टफोन के बार में देखा चाया तो वन प्लस एट एप्रिल में लॉंच हुआ था जून से उसकी सिल्स वगर अच्छे से स्टार्ट हुई थी लेकिन अब जाके देखाया तो एटी के बार में हम खबरों सुनने लगे औ तो हाँ चली जानते हैं आज वीडियो के अंदर आपको एग्जेक्ली वन प्लस एटी में क्या क्या देखने को मिलने वाला है वेल अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लेकिन सबसे पहले हाँ पर आपको एक बात बात आते हैं इस इंफॉर्मेशन नहीं काफी सारे अलग-अलग सोर्से से हैं जो अलगी लीक से काफी सारे और अगर हम इन सारी लीक की बात मानें और प्रास्ट्रेक रिकॉर्ड देखेना तो अल्मॉस्ट सच हुए थे तो सबसे पहले बात करते हैं एक्जेक्ली डिजाइन क्या सा एक बात यहां पर आपको कोई भी कर्व ग्लास देखने को मिलने वाल है जी हां अभी हमारे पास कनफार्मेशन नहीं कि कर्व होगा कि ने लेकिन देखके इमेज लगता है कि फ्लैट हो सकता है तो आप मानगे रखी कि फ्लैट ग्लास आपको इसके अंदर देखने को रहे है जी हां और अगली जो चीज है डिस्प्ले के वारे में वह यह कि यह सुपर एमोलेड डिस्प्ले होगा 120 हर्स के रिफ्रेश रेट के साथ जिसका जो रिजॉल्यूशन होगा वह होगा फुल एश्टी प्लस और उपर की तरफ इस सिंगल पंच होल कैमरा होगा 600 में 16 में अपिसल का इमें सेंसर देखने को मिल जाए जी हां याने कि आपको फुल एश्टी प्लस 120 हर्स का रिफ्रेश देखने को मिलने वालत करेंटली देखा है तो एमोलेड डिस्कीन के अंदर रिफ्रेश देखा जाए तो लगबक 40,000 रुपे के प्राइस पॉंट पे चीज जैना चनी जादा अवैलेबल नहीं यहाने कि आरोजी फोन 2 में देखने को मिलना था लिकना वो डिसकंटीन्यू हो रखा है और मार्केट में भी कुछ दूसरे फोस मौजूद नहीं है जिन में आपको 120 हर्स का डिस्प्लेश देखने को मिले और जहां तक लगता है इस फो क्योंकि यहां पे जो क्लॉक स्पीड होती है प्रोसेसर और जीपू की वह इंक्रीज हुई है इसके साथ ही अगर आप रियल वर्ल्ड में यूजज देखोगे ना तो दौनों आपको एक्जक सें परफॉरमेंस देखने को मिलेगी तो प्रोसेसर की बात यह होगी इसके साथ देखने को मिलेगा और जो प्रैमरी कैमरा और प्लस ए 8.有 आपको देखने को मिलेगा ौ अ किला तो देखने को मिलेगा ए little exactamente कभ US qiके साथ बाकी कैमद पाइट इंकल लेंश से शरय की ग्तिक जेया कोलने burdens नहिง गुसर् वैंपल और लेंटा चैने पापो अब तुफ मेगा पिक्सल अग now कि लेख छचे लाघए जैसे 21-ARIN फीर ये मेरे ख्याल से वन प्लस 70 जो था वहां पर आपको एक टैली फोटो जूम लेंस देखने को मिलता था टूएच जूम के साथ जो जी आपको वन प्लस 80 से मिसिंग होते हुए देखने को मिल रहे तो देखा चाहिए तो यहां पर वन प्लस को काम करना चाहिए इंस्टेट ऑफ ग वन प्लस 70 दुनिया का पहला फोन था जो आउट ऑफ दा बॉक्स एंड्रोइट 10 के साथ आयता तो यह भी 80 जो है वो भी आपको देखने को मिलेगा ऑक्सिजन ओएस 11 के साथ जो काफी है तक सैमसंग के वन यूई से मिलता जुलता है और यहां पे एंड्रोइड 11 के साथ आ और 80 प्रो के अंदर ही आपको 65 वाट की चार्जिंग देखने को मिलेगी जो कि आगे चल के प्रो वर्जिन से निकल के नॉर्मल वर्जिन में आती है तो आप ऐसे समझ सकते है कि फास्ट चार्जिंग आने वाली है लेकिन वो 30 वाट की होगी वो कि 65 वाट की सुपर और और बात खिर इस फोन का जो लॉंच है अल्मोस कंफाम हो रखायट सेप्टेंबर एंड को लेकिए और इसके साथ ही जो वन प्लस है वो अपने दूसरे नए फोन जो की बजट सेंटर्क फोन होंगे जो कि स्नैपडरागन 600 सेरीज या 460 चिपसेट के साथ भी लॉंच हो इसके साथ ही बात करें तो और ओर देखा जा तो काफिक अच्छा फोन लग रहा है चालिस से पैतालीजार रुपे की प्राइस रिंज में आपको काफिक बैलेंस फोन देखने को में लेगा हां लेकिन यहां पे आपको टू एक्जूम या फिर सूपर फास्ट चार्जिंग की बात कर रहे थे वो आपको देखने को नहीं मिलेगी जैसकी बात कर रहे है एस कंपेर टू रियल मी एक्सिफ्टी प्रो या फिर बात करो आई कुथरी उनसे काफी जाद आगे हो जाता है और 40 टू 45 थाउजन बजट है न उस रेंज के अंदर वन आफ दी बेस्ट और फी अगर होती है तो उसे हमें एक अच्छा बाय कह सकते है अगर ही 45,000 की उपर प्लेस हो सकता है तो देखने वाली बात है कि आखिर 8T प्रो में क्या खास मिलता है उसमें कैमरास में क्या इंप्रूब्मेंट होते है क्योंकि कहा जा रहा है कि 8T प्रो की जो मैंने बाते देखने को मिलेगी जी हां लेकिन उसके बारे हम किसी और वीडियो बात करेंगे अभी उसके इमेजिस वगिर है वह भी ढंक से लीक होई है और अभी सिब हमें इतनी इंफॉर्मेशन है कि वन प्लस है ना 80 को तो सेप्टेमर एंड में लांच करने वाली 40-45,000 कीमत में लेक जी हां तो यह कुछ बात है जो मैंने वन प्लस के बजेट फॉन के बारे में बता दी अब देखते कि आकर चलके बजेट फॉन कैसे होते एक टी में और क्या चीज़ें देखने को मिलती है और 80 प्रो कब देखने को मिलता है तो वेल उसके बार में किसी और वीडियो में बा बाई!